Hello everyone, I Jyoti welcome you all on Do or Die for Study channel. आज हम लोग करने वाले हैं class 3rd EVS से chapter 18 a house like this. तो चलिए इसको देख लेते हैं। My name is Naseem. मेरा नाम नसीम है। I live in Srinagar और मैं श्रीनगर में रहता हूँ। बच्चों, श्रीनगर क्या है? देखिए, ये है इंडिया का मैप और यहाँ पर ये जो आप रेड कलर से देख रहे हैं ये है जम्मू और कश्मीर और इसकी जो कैपिटल है वो है श्रीनगर। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि अब इंडिया में कितने स्टेट्स हैं? अब इंडिया में 28 स्टेट्स हैं। पहले जम्मू कश्मीर भी स्टेट हुआ करता था, लेकिन अब वो यूनियन टेरिटरी है। तो अब इंडिया में 28 स्टेट्स हैं और 9 यूनियन टेरिटरीज हैं। उसमें जम्मू कश्मीर भी एक है और जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है वो है Srinagar. Since yesterday there is lot of activity in our school. It will go on for a week. तो नसीम बताते हैं कि यस्टरडे से ही हमारे स्कूल में बहुत सारी एक्टिविटी हो रही हैं और ये एक हफ्ते तक चलेंगी। Do you know why? क्या तुम जानते हो क्यों? There is a camp being held in our school. हमारे स्कूल में एक कैंप लग रहा है। Children have come from many places for the camp. बहुत सी जगहों से बच्चे इस कैंप के लिए आए हैं। Tents have been put up on the ground for everyone to stay. और ये जो टेंट है वहाँ पर लगाए गए हैं ग्राउंड पर हर किसी के रहने के लिए, यानी जो भी बच्चे आए हैं इंडिया से वो सब बच्चे इन टेंटों में रहेंगे। ये जो टेंट होता है ना, ये भी एक तरह का घर ही होता है। इसमें बच्चे रहते भी हैं और इसी में कुकिंग भी की जाती है, सोना भी होता है, उठना बैठना भी होता है, सब कुछ इसी में होता है। We have decorated the school beautifully. हमने अपने स्कूल को बहुत अच्छे से सजाया है। Some children have used piece of clothes to make streams for the doors. और कुछ बच्चों ने कपड़ों से स्ट्रीमर्स भी बनाए हैं दरवाज़ों के लिए। आपने देखा होगा इस तरह के स्ट्रीमर्स आप बर्थडे पार्टीज़ में भी यूज़ किए जाते हैं, रूम्स को सजाने के लिए। स्कूल्स में भी तरह तरह के स्ट्रीम्स लगाए जाते हैं या मंदिरों में भी लगाए जाते हैं, गुरुद्वारों में भी लगाए जाते हैं। तो ये कपड़े के भी हो सकते हैं और मेड ऑफ पेपर भी हो सकते हैं। Some have made poster using almond shells while others have made rangolis using dry leaves and sawdust. और कुछ बच्चों ने जो है आलमंड शेल के पोस्टर्स बनाए हैं, जबकि कुछ बच्चों ने सूखे हुए पत्तों का यूज़ करके रंगोली बनाई है। Today is the first day of the camp और आज कैंप का फर्स्ट डे है। We are very happy और हम बहुत खुश हैं। In the morning we all got together and sat down on the ground in a circle. सुबह हम सब लोग एक साथ गए और ग्राउंड पर एक सर्कल में बैठ गए। Each of us introduce ourself and spoke about where we came from and what we like to eat. और जब सर्कल में हम सब बैठे तो हम सबने एक दूसरे से अपने आप को इंट्रोड्यूस किया और बताया कि हम कहाँ से आए हैं और क्या खाना हमको पसंद है, अपने बारे में सब कुछ। Children brought pictures of their families and their homes. और जो बच्चे थे वो अपनी फैमिलीज़ की पिक्चर्स लाए थे और अपने घरों की भी। Everyone spoke about their homes. हर किसी ने अपने घर के बारे में बोला। Bhupen's group was the first to talk. और भूपेन का जो ग्रुप था उनकी बारी थी सबसे पहले बोलने की। तो भूपेन ने और सारे बच्चों ने मिलकर बताया कि वो कहाँ से आए हैं, उनका घर कैसा बना है, उनके घर की छतें किस तरह से होती हैं। तो इस तरह की सारी बातें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। I have come from Molan village in Assam. मैं आसाम के मोलान विलेज से आया हूँ। बच्चों, ये जो पिक्चर में आप देख रहे हैं रेड कलर से, ये आसाम है और ये इंडिया के ईस्ट पार्ट में है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, इसलिए जो उनके घर हैं वो लगभग ट्वेल्व फीट ऊंचे बनाए जाते हैं और ये जो हैं ये बैम्बू से बनाए जाते हैं और इनकी जो छतें आप देख रहे हैं ये स्लोपिंग छतें होती हैं। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है और ये ऊंचे भी इसलिए बनाए जाते हैं ताकि जो बारिश का पानी है इनके घरों के अंदर ना पहुँचे। और घर के अंदर जाने के लिए ये लोग लैडर का यूज़ करते हैं। ये जो लैडर होती है ना, ये फोल्डिंग लैडर होती है। ये लोग क्या करते हैं, रात को सोते समय इस लैडर को अपने घर में अंदर फोल्ड करके रख लेते हैं ताकि कोई भी एनिमल घर के अंदर ना घुस जाए। और ये जो घर बनाए जाते हैं ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैम्बू पिलर्स पर बनाए जाते हैं। The inside of our house are also made of wood. और जो घर के अंदर का पार्ट होता है वो भी वुड से बनाया जाता है, लकड़ी से ही बनाया जाता है। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चंस को। Why are houses made on bamboo pillars where Bhupen lives? जहाँ भूपेन रहता है वहाँ पर जो घर हैं वो बैम्बू पिलर्स पर क्यों बने होते हैं? अभी हमने बात की थी बैम्बू पिलर्स पर इसलिए बनाए जाते हैं ताकि बारिश का पानी घर के अंदर ना घुस पाए।
Bhupen lives in Assam. It rains heavily in Assam. So houses are made on bamboo pillars to prevent water entering into rooms. Next question, what kind of roofs do these houses have? Why are they made like this? इन घरों की छतें किस प्रकार की बनी होती हैं और वो इस तरह क्यों बनाई जाती हैं? अभी हमने बात की थी कि ये जो हाउस होते हैं इनकी जो रूफ्स होती हैं वो स्लैंटिंग बनाई जाती हैं ताकि जो भारी बारिश होती है तो बारिश का पानी छत के ऊपर ना रुके और वो लीक होकर अंदर ना जाए। These houses have slanting roofs. As a result, the rain water does not cause leaks in the roof. Next question, how does one enter these houses? ये लोग घर में कैसे एंटर करते हैं? घर के अंदर प्रवेश करने के लिए ये लोग लैडर्स का यूज़ करते हैं, सीढ़ी का यूज़ करते हैं। Next question, at night the ladder is removed from these houses. Can you tell why? रात के समय जो लैडर है वो घर से हटा ली जाती है, रिमूव करके अंदर ही रख ली जाती है। वो लोग ऐसा क्यों करते हैं? अभी हमने चैप्टर में डिस्कस किया था कि ये लोग इसलिए करते हैं कि जो हार्मफुल एनिमल्स हैं वो घर के अंदर एंटर न कर पाएँ। Now it was Chameli's turn. She said, अब चमेली की बारी थी और उसने बताया, I have come from Manali which is a hilly area, कि मैं मनाली से आती हूँ और वो एक हिली एरिया है। जो मनाली है वो कहाँ पर है? वो हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश में मनाली एक टूरिस्ट प्लेस है, वहाँ पर लोग घूमने के लिए जाते हैं। मनाली जो है ना वो हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के पास ही है और वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है, उसके अलावा बर्फ़ भी बहुत गिरती है और वहाँ पर लोग बर्फ़ के साथ बहुत सारे गेम्स खेलते हैं। आपने टीवी शोज़ में भी देखा होगा। At our place it rains heavily, हमारी जगह पर बहुत तेज़ बारिश होती है। एंड स्नो एज वेल, और वैसे ही बर्फ़ भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। व्हेन इट इज़ कोल्ड, जब सर्दियाँ होती हैं। We like to sit in the sun, हमको धूप में बैठना अच्छा लगता है। हमारे जो हाउसेस होते हैं वो स्टोन से और वुड से बनते हैं। और एक चीज़ और कि यहाँ की भी जो छतें होती हैं वो भी स्लैंटिंग रूप से होती हैं ताकि बारिश और बर्फ़ इनकी छतों पर ना टिक पाए। और जो वुड होती है ना वो अंदर से घर को गर्म रखने में हेल्प करती है। अब देखते हैं क्वेश्चंस को। In which area is Chameli's house? Chameli का घर किस एरिया में है? वो माउंटेनियस एरिया में है, हिली एरिया में। Chameli's house is in Manali which is a hilly area. Next question, what is the similarity in the roofs of Chameli's and Bhupen's house?
चमेली और भूपेन के घर की छतों में क्या सिमिलरिटी है? अभी हमने बात की कि जो चमेली का घर है और भूपेन का घर है, दोनों के घरों की छतें स्लैंटिंग हैं। Next question, how do roofs help in their areas? इस तरह की छतें उन एरिया में कैसे हेल्प करती हैं? Such roofs does not allow rain water और snow to get collected on the roof. इस तरह की छतें जो होती हैं वो बर्फ़ और पानी दोनों को ही छत पर कलेक्ट नहीं होने देती। मिताली एंड अनुज सेड, अब मिताली और अनुज की बारी थी। उन्होंने कहा, Mitali and Anuj have come from Delhi. वो दोनों दिल्ली से आते हैं। दिल्ली कहाँ पर है? दिल्ली जो है वो हमारे देश इंडिया की कैपिटल है, न्यू दिल्ली। और जो दिल्ली है ना वो भी एक यूनियन टेरिटरी ही है। They showed pictures of Delhi to everyone. उन सबने दिल्ली की पिक्चर्स सबको दिखाई। In one picture seeing very high buildings, Bhupen said, oh such tall houses, how do you climb up? कितने लंबे घर, कितने ऊंचे घर, इन पर तुम कैसे चढ़ते हो? इस तरह की जो बिल्डिंग होती है उनको बोलते हैं multi storey building, high rise building. यहाँ पर लोग सीढ़ियों का कम यूज़ करते हैं, ये लोग लिफ्ट की हेल्प से ऊपर जाते हैं और नीचे भी आते हैं। दिल्ली ही नहीं, बड़े-बड़े सारे शहरों में इस तरह की मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाई जाती हैं। वो इसलिए क्योंकि बड़े-बड़े शहरों में पूरे देश से बहुत से लोग काम की तलाश में, पढ़ाई के लिए इन जगहों पर जाते हैं और वहाँ पर क्योंकि एरिया कम होता है और लोग ज़्यादा होते हैं तो वहाँ के लोग जो हैं वो इस तरह की बिल्डिंग्स बनाते हैं ताकि थोड़े स्पेस में काफ़ी सारे लोग एक साथ रह सकें। How do people go up in multi storey building? इस तरह की ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स में लोग कैसे चढ़ते हैं? तो ये लोग लिफ्ट का यूज़ करते हैं ऊपर और नीचे जाने के लिए। यहाँ पर नई दिल्ली के बारे में बात की गई है। New Delhi is the capital of India. People from villages and towns come to big cities like Delhi in search of work. गांव से और टाउन से बड़े-बड़े शहरों में, जैसे दिल्ली जैसे शहरों में लोग काम की तलाश में जाते हैं। ये लोग वहाँ पर अक्सर सेटल हो जाते हैं और वहाँ पर लार्ज नंबर में लोग रहते हैं, लेकिन स्पेस कम होता है। और बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास तो घर ही नहीं होता, वो लोग स्लम्स में रहते हैं। स्लम्स कहते हैं झुग्गी झोपड़ियों को। क्या आप जानते हो कि सबसे बड़ा स्लम एरिया किस शहर में है? सबसे बड़ा जो स्लम एरिया है ना वो मुंबई शहर में है।
वो सिर्फ इंडिया का ही नहीं, एशिया का भी सबसे बड़ा स्लम एरिया है। और वहाँ पर बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनके पास स्लम एरिया में भी रहने की जगह नहीं होती। वो लोग अपने सोने के लिए या तो रोड पर ही सो जाते हैं, या फिर फुटपाथ पर, या फिर रेलवे स्टेशन पर। Indeed shelter is a major problem in big cities. सबसे बड़ी प्रॉब्लम बड़े-बड़े शहरों में शेल्टर भी है। शेल्टर कहते हैं शरण को, यानी उनके पास रहने की जगह तक नहीं होती। कांशीराम टोल्ड एवरीवन, कांशीराम ने हर किसी को बताया। उसने क्या बताया, पढ़ते हैं। I have come from Rajasthan, मैं राजस्थान से आता हूँ। राजस्थान कहाँ पर है? ये आप जो रेड कलर से देख रहे हैं ये राजस्थान है। और बच्चों, जो राजस्थान है ना, वहाँ पर थार डेजर्ट भी है। राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है, ना के बराबर। कुछ जगहों को छोड़कर पूरे राजस्थान में बहुत कम बारिश होती है और वहाँ पर गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है। तो कांशीराम बता रहे हैं, I have come from Rajasthan, मैं राजस्थान से आता हूँ। Rainfall is very scarce in our area, it is very hot too. वहाँ गर्मी भी बहुत होती है। हम लोग जो है वो मड हाउसेस में रहते हैं, मिट्टी के बनाए घर में। जो मिट्टी की दीवारें होती हैं ना, वो गर्मी को रोकती हैं। The walls of the houses are very thick. जो दीवारें होती हैं घर की वो बहुत मोटी बनाई जाती हैं। These walls are plastered with mud. और इन घरों की जो दीवारें होती हैं इस पर मिट्टी से प्लास्टर किया जाता है, मड से प्लास्टर किया जाता है। The roofs are made of thorny bushes. और जो घर की छतें होती हैं वो थ्रोनी बुशेस से बनाई जाती हैं। In the same way all the groups spoke about their houses. इसी तरह से सारे ग्रुप के लोगों ने अपने अपने घरों के बारे में बोला। After the introduction a cultural programme was held. जब इंट्रोडक्शन हो गया, सबने अपने बारे में दूसरों को बता दिया, तो उसके बाद एक कल्चरल प्रोग्राम हुआ और बच्चों ने उसमें तरह-तरह के डांस परफॉर्म किए। कुछ लोगों ने फोक सॉन्ग्स गाए अपनी अपनी भाषाओं में और उसके बाद सबने आलमंड के साथ कहवा लिया। कहवा कहते हैं कॉफ़ी को, और कार्डमोन लिया और हम सब ने बहुत एंजॉय किया। और शाम को हम सब लोग डल लेक में गए। We saw a house boat. हमने वहाँ पर हाउस बोट देखी। बच्चों, ये क्या होता है? ये बोट में ही हाउस होता है। यहाँ पर हाउस बोट का प्रयोग किया जाता है। देखो, आपके घर में और हाउस बोट में पता है क्या डिफरेंस होता है? जो हमारे घर होते हैं वो एक ही जगह पर रहते हैं, लेकिन जो हाउस बोट होती है ना, वो पानी में फ्लोट करता है, तैरता है और एक जगह से दूसरी जगह तक जा सकता है। और हाउस बोट में रूम्स भी होते हैं।
और यहीं पर लोग रहते भी हैं और खाते पीते भी हैं। जो लोग घूमने जाते हैं ना, वो इन हाउस बोट में बैठकर बहुत मज़े करते हैं। We sat in shikara and some children moved the oars. Oars कहते हैं चप्पू को। और हम लोग उसके बाद शिकारा में बैठ गए और कुछ बच्चों ने चप्पू चलाए। We saw the Char Chinari surrounded by blue mountains. और उसके बाद हमने चार चिनारी देखा जो कि ब्लू माउंटेन से घिरा हुआ था। जो चार चिनारी है ना, वो भी एक स्पोर्ट प्लेस है। How is a house boat different from other houses? जो हाउस बोट होती है वो दूसरे हाउसेस से किस तरह डिफरेंट होती है? House boat floats and so keep on moving on water. Other houses remain at one place. Next question, would you like to live in such a house? Why? क्या तुम ऐसे घर में रहना पसंद करोगे? क्यों? हाँ, हम सभी ऐसे घर में रहना पसंद करेंगे क्योंकि हम बोटिंग और फिशिंग दोनों का एक साथ मज़ा ले सकते हैं। Next question, put a tick on the names of the things which your house is made of. आपको उन चीज़ों पर टिक करना है जिनसे आपका घर बना है। Grass, mud, wood, cement, canvas, iron, plastic, limestone, bamboo, brick, glass और स्टोन। आपको देख बताना है कि आपका घर जिन चीज़ों से बना है आप उस पर टिक कर देंगे, जैसे कि हमने कर दिया है। Next question, look at the houses in your neighbourhood, what are they made of, make a list. आपको क्या करना है, अपने आस पड़ोस में देखना है कि उनके घर किस चीज़ से बने हैं। आपके पास ये चीज़ें दी गई हैं, आपको इनमें से देखकर लिख देना है कि आपके पड़ोस में जो घर बने हैं वो किस चीज़ से बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच इट। आपको मैच इट करना है। ये क्या है? ये है इग्लू, हाउस ऑफ स्नो, इसको इग्लू कहा जाता है। नेक्स्ट मैच करेंगे, that is house boat. Next is multi storey building, ये बड़े बड़े शहरों में होते हैं। टेंट, जैसा कि टेंट श्रीनगर में भी लगाया गया था कैंप के दौरान। और ये जो लास्ट में है ये है हट। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.